Good evening everyone, my name is Anish Singh Thakur and let's start today's market analysis video. हमने देखा था कि निफ्टी में आज एक बुलिश ब्रेकआउट आया, फिर से ऑल टाइम हाई बना। बैंक निफ्टी वीकर था, मैंने बोला था बाय करना है, तो बैंक निफ्टी को नहीं करना है, निफ्टी करना है। तो देख लेते हैं, ये ये आज का ये आज का दिन है। आज के दिन के हिसाब से निफ्टी में अपन को यहाँ पे एक अच्छी लॉन्ग लॉन्ग एंट्री मिलती है और बैंक निफ्टी शॉर्ट करने का ट्रेड बना था, दोनों में बना था वैसे तो। निफ्टी ने भी दिन का लो तोड़ा था, बैंक निफ्टी ने भी, लेकिन जिस तरीके से पहले से बात हो रखी थी हमारी कि शॉर्ट करेंगे तो क्योंकि यहाँ पे डबल टॉप बना हुआ था, यहाँ पे ये वीकर था, इस लेवल पे देखोगे तो ये वीकर था, तो यहाँ पे एक शॉर्ट एंट्री बनती डबल टॉप और वापस से लॉन्ग जाना था, तो you can have gone long in Nifty at this place, bank Nifty at this place, Nifty at this place. तो एनीवेज अब अपन को बात करना है market के व्यू की। market अब यहाँ से और ऊपर जा सकता है क्या, और लेवल्स क्या रहेंगे अगर जाएगा तो, और स्टॉक का क्या होगा। तो चलो before we go ahead into levels, let's take a view of global markets. Global market में हमारा market जो सबसे ज्यादा फॉलो करता है सिंगापुर निफ्टी को। सिंगापुर निफ्टी तो इंडेक्स हमारे ही है मान के चलो, वो फॉलो करता है डाउ जोन्स को मोस्टली। तो ये डाउ जोन्स आपके सामने, डाउ जोन्स बोले तो मैंने यूएस market है, तो you can simply have a look कि market किस तरीके से ना यहाँ पे एक अगर एक ट्रेंड की बात करेंगे तो एक कंटिन्यूअस लोअर हाईज बना रहा था, फिलहाल एक इक्वल हाई बनाया हुआ है, है ना। तो there is a high chance कि एक हायर हाई बनाएगा क्या और फिर हायर लो बनाएगा क्या, तो वो अपन को देखना है, ठीक है। तो उसके बाद अगर अपन देखेंगे तो डाउ जोन्स इस वक्त यूएस market ऐसे लेवल पे है जिस लेवल पे वो यहाँ पे देखो, इस लेवल पे वो गिरा करीब करीब सिक्सटीन अगस्त के आसपास, यहाँ से रिजेक्शन लिया, बड़ा फॉल आया और अगस्त के महीने के बाद आज फिर से वो नवंबर में उसको ट्राई किया और परसों बहुत बड़ी मतलब ऐसी रेड कैंडल की it's like kind of marubozu, not marubozu but kind of marubozu की खुल के गिरता ही रहा पूरे टाइम, और आज डोजी बनाया है। तो अगर अब आज ये ब्रेकआउट दे देगा ना, मान के चलो ग्रीन कैंडल ब्रेकआउट देता है, मान लो मॉर्निंग स्टार बना देता है, तो ये मॉर्निंग स्टार बनेगा पुल बैक के बाद, मतलब market ने कंटिन्यूअसली ऊपर जाने की कोशिश नहीं की, एक पुल बैक लेके ऊपर गया, तो ये ब्रेकआउट एक बहुत ट्रस्टवर्दी ब्रेकआउट होगा, ठीक है। तो you have to keep an eye on Dow Jones today and tomorrow. क्या हम लोग thirty four thousand दो सौ पच्चीस, thirty four thousand two twenty five से बेटर लेवल देता हूँ, रुक जाओ, थर्टी फोर थाउजेंड थ्री फिफ्टी का राउंड नंबर है, thirty four thousand three fifty, not US thirty but DJI index. US thirty futures होता है, ये देखो अलग नंबर चले, नंबर अभी भी ओपन है, ये ओपन नहीं हुआ है, थ्री थ्री एट फाइव टू, इसका नंबर थ्री थ्री एट हंड्रेड है। तो डीजेआई को देखना है आपको, अगर three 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 four 350 से ऊपर क्लोजिंग देता है मॉर्निंग स्टार के थ्रू, तो यहाँ पे यूएस मार्केट ऊपर जाएगा। यूएस मार्केट में अगर ब्रेकआउट आएगा, मतलब वो भी जाएगा भाई नए अपने नए हाई बनाने की तरफ, एटलीस्ट इस तक तो जाएगा ही, thirty five to eighty three hundred तक, तो हम लोगों को यहाँ भी वो ट्रेड मिल सकता है, अपने निफ्टी भी ऊपर जाने का बात करेगा। ठीक है, तो ये हो गया पहला व्यू बनाने के लिए। दूसरा ग्लोबल मार्केट देखना है तो you have to check DXY, यानी कि, अ, डीएक्सवाई यानी कि डॉलर इंडेक्स। डॉलर इंडेक्स में कचरा हो गया है। डॉलर इंडेक्स क्या है, मैंने आपको बताया था, रिवर्स काम करेगा stockmarket से, यूएस stockmarket से भी, हमारे stockmarket से भी। तो अगर ये नीचे जाएगा तो हमारा मार्केट ऊपर जाएगा, अगर ये ऊपर जाएगा तो मार्केट नीचे जाएगा। फिलहाल इसने क्या नीचे आके 200 मूविंग एवरेज पे आके मैं ना सारे कचरा हटा देता हूँ, अजीब लग रहा देख के। ओके, तो यहाँ पे क्या इसने अच्छा खासा एक पैटर्न यहाँ पे तोड़ा और तोड़ के 200 मूविंग एवरेज से सपोर्ट लिया और इस तरीके से वापस आया हुआ है। तो इसने क्या है यहाँ पे एक जिगजैग सॉर्ट ऑफ पैटर्न बना लिया है। अगर अब ये लोअर हाई बना करके तोड़ देगा तो we have to trust this breakdown. मतलब इस वाले पे ब्रेकडाउन में भरोसा नहीं होता अपन को, बट नहीं होता, लेकिन अगर मार्केट इस तरीके से पैटर्न तोड़ता है तो हमें भरोसा करना पड़ता है। तो अगर ये नीचे की तरफ जाएगा तो डाउ जोन्स ऊपर की तरफ जाएगा। तो मार्केट व्यू कलेक्ट करने के लिए दो चीज आप लोग ग्लोबल मार्केट्स में चेक करो, डॉलर इंडेक्स डीएक्सवाई, इसके ऊपर इंडिपेंडेंट वीडियो भी बनाया मैंने, आपको नहीं देखा तो देख लेना। दूसरा डीजेआई को देखो, अगर इसमें आज रेड कैंडल बनती तोड़ देता है तो भाई ये 200 मूविंग एवरेज को तोड़ देगा सपोर्ट को, और फिर इस लेवल को तोड़, इस लेवल को तोड़ेगा, इस रेंज को, तो फिर अगला सपोर्ट ये, अगला सपोर्ट ये, तब तक ये नीचे जाएगा तब तक वो ऊपर जाएगा, डाउ जोन्स और यूएस और हमारा मार्केट। ठीक है, चलो व्यू हमने ले लिया। अब बात करते हैं निफ्टी की। निफ्टी का पहले अभी भी एनालिसिस स्टार्ट करेंगे तो डेली टाइम फ्रेम से स्टार्ट करेंगे और मूविंग एवरेजेस को छुपा देंगे। और हमने देखा कि निफ्टी, हमने बात, मैंने आपको बोला था कि जैसे जब मार्केट ऑल टाइम हाई तोड़ता है विश्वास नहीं होता, बट जब भी यहाँ पे विश्-, मतलब तोड़ा मार्केट ने, कंसोलिडेट किया, फिर तोड़ा, फिर कंसो-, जाता गया, तो यकीन नहीं होता। और देखो हमेशा पॉजिटिव बात होने लगती है जब मार्केट की, तब मार्केट गिरता है। अभी कोई बात नहीं करता ज्यादा कि ऑल टाइम हाई जाते ही जाएगा क्या, जाते ही जाएगा क्या, कोई बात नहीं करता। बता रहा हूँ ना, हमेशा सब लोग लेट बात करते हैं। एनीवेज, अब लेवल कहता है we are, we have close new high, हम नए हाई पे क्लोजिंग दे चुके हैं। ओके चलो अब आगे क्या होगा ग्लोबल मार्केट बताएगा, डाउ जोन्स बता देगा। तो अपन को अब यहाँ पे लेवल्स बनाने हैं, तो लेवल्स बनाएंगे तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट लेवल आएगा यही वाला। ये कौन सा लेवल है? ये पिछले दिन का हाई, पिछले दिन के हाई को आज वो रेजिस्टेंस कंटिन्यूअसली ले रहा था पिछले दिन के हाई से, मतलब कि 29 नवंबर के हाई से कंटिन्यूअसली रिजेक्शन ले रहा था, ले रहा था। आज एक ब्रेकआउट आया, उसको रिटेस्ट किया, बूम। तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल बनेगा 18,671 का, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस पे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। मार्केट जब तक इसके ऊपर रहेगा, आएगा आएगा, सेल करने का बिल्कुल मत सोचना, मे बी बाय करने का सोच लेना यहाँ पे। ज-, अगर यहाँ पे आके हैमर बनाता है, ग्रीन कैंडल बनाता है तो, लेकिन सेल का आप तभी सोच सकते हो जब इसके नीचे क्लोजिंग दे दे। अगर आपको इसके नीचे क्लोजिंग मिलती है, you can directly short this market.
और आपको आपका पहला टारगेट मिलेगा करीबन करीबन अट्ठारह हजार ये जोन के आसपास, 18,600 से 18, मतलब 25 रुपए के जोन में trading नहीं की जा सकती। आप देख लो कौन से जोन पे, 18,622 से 18,600 का राउंड फिगर मान लो। जब तक मार्केट यहाँ पे रहेगा ना आप ट्रेड मत करना। तो ये एक जोन है जो ब्लॉक करेगा आपके रास्ते को, तो शॉर्ट करेंगे यहाँ से तो इस 70 पॉइंट का भी नहीं, यहाँ पे अपन को 50 पॉइंट का टारगेट बनाएंगे और छोड़ देंगे, देखेंगे क्या प्राइस एक्शन होता है, थोड़ेगा फिर इस रेंज को 600 को, तो फिर 50 रुपए का टारगेट बनेगा अपने लिए और फिर मार्केट ऐसे नीचे जाएगा या 450 तक। और अगर मार्केट इस पे आता है, ऊपर जाता है, हम बाय कर सकते हैं, इस पे आता है यहीं से कंसोलिडेट करके ऊपर तक बाय कर सकते हैं। So these are the levels for you to trade Nifty, ठीक है। बहुत परफेक्ट लेवल्स है, आप हमेशा देखते हो लेवल्स हमारे हमेशा काम आते हैं। जैसे बैंक निफ्टी का लेवल है, देखो आज बंद भी कहाँ हुआ है, उसी लेवल पे हुआ है जो डबल टॉप था, ट्रिपल टॉप बन गया है। अब ये ट्रिपल टॉप से सेल होगा कि आप बाय होगा अभी मालूम चल जाएगा अपन को, अपन लेवल्स की बात करते हैं। तो अगेन बैंक निफ्टी आज नया ही नहीं बना पाया क्योंकि वो विक के हिसाब से भी नहीं बना पाया, वही वही है। तो अगर मार्केट ना यहां से गिरना चालू होता है तो डायरेक्ट जोन अपन को मिलेगा, कौन सा वाला, ये वाला, इट वुड बी, थोड़ा सा अपन इसको एडिट करेंगे और आज मार्केट ने इसी लेवल पे रेजिस्टेंस ले रहा था, हाँ तो ठीक है अपन आ जाएंगे, ब्रेकआउट किया, वापस सपोर्ट लिया। Okay, this is the support point, 43,018 rupees, या बेसिकली आप 43,000 का राउंड फिगर पकड़ लो, ये हमारे लिए बहुत अच्छा, अ, बहुत अच्छा सपोर्ट पॉइंट है। अगर मार्केट सीधे थोड़ा सा साइडवेज खुल के नीचे जाता है तो हम यहाँ तक का टारगेट बना सकते हैं और बुक कर सकते हैं अपने प्रॉफिट्स यहाँ पे। और इसको फिर यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट बुलिश होगा क्या। उसके बाद परफेक्ट मूविंग एवरेज, मैंने जहां पे लाइन बताई थी वहीं पे मूविंग एवरेज है, ये हमारा अगला सपोर्ट बनेगा जो मूविंग एवरेज है, जो कल सुबह थोड़ा ऊपर भी हो सकता है। और उसके बाद जो सपोर्ट लेवल्स बनेंगे 42,677 के, तो अगर अपसाइड जाओगे तो you have to go with pivot points. अब बात करते हैं स्टॉक्स की। स्टॉक्स में क्या है, इंडसइंड बैंक ने बहुत अच्छा पैटर्न ब्रेक किया है। मार्केट कैसा है, सपोर्ट यहाँ भी है तो यहाँ पे भी ना माइनर सी माइनर सपोर्ट यहाँ भी है, ठीक है। तो क्या है, मार्केट का यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जोन था, मार्केट क्लोजिंग देता है फिर खुलता है तो उसी से सपोर्ट लेता है और आज जाके उसको तोड़ता है 200 मूविंग एवरेज के साथ साथ रीटेस्ट लेता है और एक माइनर सपोर्ट बैठा है। माइनर सपोर्ट मतलब यहाँ पे माइनर सपोर्ट है, ये मेजर सपोर्ट था तो, और 200 ए में मेजर सपोर्ट होता है, किंग ऑफ मूविंग एवरेजेस। तो ये क्या है, अगर इसको छोड़ देता है तो सीधे मार्केट ना अपन को अगले लेवल पे लेके आएगा, जो इंपॉर्टेंट कंसोलिडेशन का लेवल होगा वो बनेगा ये वाला। It will give you a target of 1150 का round figure and the second target would be 1137। So these two targets you can try tomorrow अगर इंडसइंड बैंक में सेल ट्रेड बनता है तो, ठीक है। तो ये आपके लिए पहला सपोर्ट बनेगा और ये आपके लिए दूसरा मेजर सपोर्ट बनेगा। तो this is, these are the three levels for you down side. ऊपर के साइड में भी ट्रेड मिल सकता है क्योंकि क्या है, आप कभी भी बढ़ते हो तो सपोर्ट से ही बढ़ते हो, तो सपोर्ट वो एरिया पे है क्या, तो अपन देख रहे हैं। अ, वापस आ जाते हैं इंडसइंड बैंक पे। हाँ, अब और इस ड्राइंग को हटा देते हैं, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि हम किसी सपोर्ट पे हैं, तो yes we are at a support. Market ने इस लेवल को बचाया हुआ है, बट क्योंकि एक मेजर लेवल तोड़ा है, माइनर सपोर्ट टूटने का चांस है, तो लेट्स सी डाउन साइड आएगा कि अपसाइड। अपसाइड आएगा तो you can not go long until the 200 moving average has been taken out. तो यहाँ पे वो खोल लेना 15 मिनट टाइम फ्रेम का 200 मूविंग एवरेज, उसके ऊपर पावरफुल ब्रेकआउट मिलता है। Again you can test try for 1193 as a target and the 1202 as a target, ठीक है। एचसीएल टेक में अपन को फिर वही एचसीएल टेक में क्या अपन को एक अच्छा ब्रेकआउट मिला, सपोर्ट लिया 200 मूविंग एवरेज से और एक अच्छे रेंज में अभी बैठा हुआ है। इस रेंज में क्या कर रहा है ये, इस रेंज में आके पैटर्न तो थोड़ा नेगेटिव बना है, क्योंकि क्या मार्केट अपर रेंज से रिजेक्शन खा रहा है, बार बार सपोर्ट ले रहा है, तो कह नहीं सकते कि बुलिश है कि बेरिश है। पैटर्न बेरिश है बट प्राइस एक्शन रिजल्ट क्या आएगा वो तो क्लोजिंग बेसिस पे ही काम करता है ना। तो क्लोजिंग बेसिस पे अपन अभी सपोर्ट भी लिए हैं तीन चार बार, ऊपर एक नेगेटिव पैटर्न भी बनाए क्योंकि हाई को सपोर्ट संभाल नहीं पा रहा है। तो यहाँ पे अगर अपन को शॉर्ट करना है तो 200 मूविंग एवरेज नीचे क्लोजिंग मिलती है एचसीएल टेक में, तो आप सीधे सीधे ना इस वाले दिन की क्लोजिंग को टारगेट कर सकते हो 1102, मतलब कि 1100 का राउंड फिगर लेवल आप ट्रेड कर सकते हो। और अगर मार्केट यहाँ पे अपसाइड ब्रेकआउट देता है तो मुझे नहीं लगता कि अपन को लॉन्ग जाना चाहिए जब तक कि ये लेवल ना टूट जाए। तो it's a better a sell trade rather than a buy trade, और इसको अपन कर सकते हैं। इंडसइंड बैंक में मैंने बोला 200 मूविंग एवरेज के ऊपर बुलिश हो जाएगा मार्केट, क्योंकि देखो आप जब भी उसके ऊपर जाता है मार्केट एक बुलिश मोमेंटम देता है। तो अभी वापस से अगर ऊपर क्लोजिंग, इसको सेल के लिए ज्यादा प्रेफर करूंगा मैं, do not buy until this level is broken. तो इसको मेजर रेजिस्टेंस से छोड़ देते हैं, यहाँ पे टूटे पहला टारगेट बुक कर लो, दूसरा टारगेट बुक कर लो 1090 पे। तो this could be two targets for this. Auro pharma क्या है, एक डाउन ट्रेंडिंग स्टॉक है, बहुत दिन से डाउन ट्रेंड में चल रहा है, बहुत दिन से। डेली टाइम फ्रेम देख लोगे तो भी समझ जाओगे, देखो ये देखो डेली टाइम फ्रेम देखोगे तो भी अपने, हम्म, तो भी अपने 200 मूविंग एवरेज के नीचे ये कम से कम मतलब 2021 से चल रहा है। तो it's a heavy down trending stock और मतलब अभी अभी बहुत बड़ी सेल कैंडल बना के फिर से नीचे ही जा रहा है। तो इंट्राडे ट्रेड में ये सब ज्यादा बातें काम नहीं आती, लेकिन थोड़ा सा व्यू हो जाता है तो एक भरोसा आ जाता है कि दो टाइम फ्रेम मेरे को मदद करेंगे। अब क्या है, अब ये कोशिश, अब क्या है, डाउन ट्रेंड को परसिस्ट करते करते रेजिस्टेंस लिया, तोड़ा, नहीं कर पाया वापस, फिर नहीं कर पाया फिर। तो यहाँ पे क्या है, हेड एंड शोल्डर जैसा पैटर्न बन गया है कि मार्केट नहीं जा रहा है ऊपर और जा रहा है तो संभाल नहीं पा रहा है। एक बार और ट्राई किया, क्लोजिंग नहीं दे पाया, रिजेक्शन ले गया यहाँ से, और फिर अभी एक उसी जगह पे क्लोज दिया। तो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न है, पैटर्न नेगेटिव है। तो अगर अपन को रेड कैंडल ही मिलती है ना तो अपन सीधे शुरू कर से शॉर्ट कर सकते हैं और सीधे शॉर्ट कर सकते हैं। अगर रेड कैंडल यहां भी मिलती तो भी शॉर्ट कर सकते हैं, और जब इस लेवल पे आए तो अपना स्टॉप लॉस ब्रेक इवन पे डाल के होल्ड कर सकते हैं कि आज बड़ा टारगेट बनाएंगे और ये लेवल टूटता है तो सीधे के सीधे अपन को 1.3, मतलब कि इसमें डेढ़ दो परसेंट कमाने का मौका है। रेड कैंडल से शुरुआती होती है दिन की तो शॉर्ट करो क्योंकि पैटर्न नेगेटिव है, लेकिन पैटर्न नेगेटिव है मतलब 9:15 पे मत करना, 9:20 पे करना या 9:30 पे करना, मतलब खुलते ही आपने शॉर्ट किया वो बुलिश एंगल्फिंग बना दिया तो फिर आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो you need some proof. Pattern negative है लेकिन प्राइस एक्शन कैसा है उसके लिए अपन को थोड़ा सा यहाँ पे रुकना पड़ेगा। अगर अपन को मिलता है तो शॉर्ट करेंगे, यहाँ पे आएगा ब्रेक इवन में एसएल डाल दो, देखो क्या होता है। और ये अगर तोड़ता तो बड़ा टारगेट मिलेगा, नहीं तो जीरो, कोई लॉस नहीं हुआ, कोई लॉस नहीं हुआ, तो वेरी गुड ट्रेड है ना, जल्दी ले सकते हैं अर्ली मॉर्निंग। अदानी एंटरप्राइज एक घंटे के टाइम फ्रेम, ये स्विंग ट्रेड भी बनेगा और ये इंटरडे ट्रेड भी बनेगा। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर अपन आएंगे और इसको स्टडी करेंगे, ठीक है, तो हमको मालूम चल रहा है कि बहुत बढ़िया से ये एक इंपॉर्टेंट रेंज पे तेईस नवंबर से एक हफ्ता, तीस नवंबर, सात दिन हो गए आज, सात दिन से एक रेंज में बंधा है। अदानी कैसा स्टॉक है आप सबको मालूम है, मोमेंटम अगर आता है तो बहुत बड़ा बड़ा मोमेंटम आता है। देख रहे हैं ये मूव अगर आपको मिल गया कभी लाइफ में तो आपके बहुत सारे पुराने पेंडिंग लॉस खत्म हो जाते हैं। तो you have to keep an eye on this, क्योंकि ये एक घंटे और पंद्रह मिनट दोनों में कंसोलिडेट कर चुका, तो यहाँ पे एक स्विंग ट्रेड बनता है जिसको आप दो से तीन दिन तक होल्ड करोगे, जिस भी तरफ मोमेंटम आया, ब्रेकआउट आया और इंट्राडे ट्रेड भी तो क्विक मिलेगा। तो टारगेट्स और लेवल आपके सामने थ्री नाइन फोर सेवन ऊपर रेंज है, three nine three eight five one नीचे की रेंज है, और टारगेट ऊपर की तरफ फोर जीरो फोर एट और नीचे की तरफ थ्री सेवन फोर फोर, और, और स्विंग में इससे भी ज्यादा जा सकता है। लेवल मैंने बनाया हुआ है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लेवल ये वाला ले लोगे। तो these are the stocks for you, ठीक है। तो चलो ठीक है, और, और ठीक है, चलो ये तो हो गया मार्केट एनालिसिस। अब मैं बैठ करके कुछ बना रहा था कि बहुत सारे नए सब्सक्राइबर्स आए हैं, पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, सबको चाहिए। कुछ लोग चाह रहे लाइव trading वीडियो देखें कि लाइव मार्केट में कैसे एक्सपीरियंस होता है, कुछ लोग चाह रहे हैं ऑप्शंस के ऊपर वीडियो बनाऊं कि बेसिक्स क्या होते हैं, एडवांस क्या होते हैं, तो मैं ना एक बनाता हूँ, ठीक है, ऑप्शंस के ऊपर एक वीडियो बनाना स्टार्ट करता हूँ, ऑप्शंस के ऊपर, forex के ऊपर, equity के ऊपर, ऑप्शन सेलिंग के ऊपर, सबके लिए मैं, मैं नॉलेजेबल कंटेंट बनाता हूं और हर चीज के साथ ना एक लाइव एग्जांपल ट्राई करता हूं जोड़ने का, ठीक है, कि ये क्या होता है ऑप्शन बाइंग, तो कैसे करना चाहिए, कितनी क्वांटिटी यूज करनी चाहिए, कहाँ ऐसे लगना चाहिए, कैसे प्रीमियम स्ट्राइक, तो ये सब बनाने की अब मैं कोशिश करूंगा। ये महीना मैं अपने इसीलिए डेडिकेट कर रहा हूँ, ठीक है। And then from next month, because ये बहुत दिनों से कंटेंट आया नहीं है आपको नॉलेज लेने वाला, तो ठीक है, सिर्फ एनालिसिस चल रहा है, बट इसमें ही इतना समय और एफर्ट निकल जाता है कि बनता नहीं, लेकिन स्टिल आई डू इट, ठीक है। ये वीडियो तो डलेगा ही डलेगा, जब भी डलना होगा मार्केट खुलेगा, और जब जब मार्केट बंद है या वीकेंड्स है, मैं ट्राई करता हूँ नॉलेजेबल कंटेंट डालने का, ठीक है। तो चलो thank you so much, like कर देना वीडियो पसंद आए तो, बाकी मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Thank you so much.